हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोगों को फिर से बेटा Powerpoint presentation continue करना है। हम सबसे पहले एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन स्टार्ट करेंगे रोज़ की तरह। तो आज जो आपको फीचर पढ़ना है वो है आप लोग अपने जो स्लाइड शोज़ हैं वो कस्टमाइज़ कैसे करते हैं। यूजुअली मैं आप लोगों को पहले दिखाती हूँ नॉर्मल वे जैसे आप लोग स्लाइड शो करते हैं तो वो किस तरीके से आता है। फॉर एग्जांपल इनमें डिफ्रेंशिएट करने के लिए मैं कुछ चार पांच स्लाइड्स बनाऊंगी और फिर हम उनका नॉर्मल slideshow करेंगे जो बाय डिफ़ॉल्ट इसमें आता है। तो से फॉर एग्जांपल मैंने आपके स्कूल का नाम लिख दिया है। तो सिंपल स्लाइड्स बना रही हूँ मैं, आप लोगों को इसी से समझ आएगा हम ये कस्टमाइज़ करने की क्या ज़रूरत पड़ती है हमें। तो मैं यहाँ पे सिंपली आपके स्कूल में लिख रही हूँ कि आपके टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, वो मैंने एक स्लाइड पे लिखा है। मेल स्टूडेंट्स कितने हैं, से फॉर एग्जांपल 150 आपके स्कूल में मेल स्टूडेंट्स हैं। नंबर ऑफ़ फीमेल स्टूडेंट्स कितने हैं, तो ये भी कुछ लिख देते हैं 200। यूजुअली हम ऐसे स्लाइड्स नहीं बनाते हैं, लेकिन ये आप लोगों को समझाने के लिए। तो हम अब लिखेंगे नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़ कितने हैं। तो से फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास एम्प्लॉयज़ 40 हैं और जो लास्ट स्लाइड है वो हमने से फॉर एग्ज़ाम्पल वो कॉमन टू ऑल है, वो हमने thank you के लिए बनाई है। That is your last slide. Say for example आपके पास कोई ऐसी आ, मतलब आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि जो जिन मतलब जिस ऑडियंस के लिए आप लोग ये slideshow रन कर रहे हैं वो डिफरेंट है। आ, कोई आप लोगों से आपकी जो प्रेजेंटेशन है उसको सिर्फ आपके स्टूडेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए। That means वो इंसान जो वो ऑडियंस मेंबर या जिसके लिए आप ये प्रेजेंटेशन बना रहे हैं वो इंटरेस्टेड नहीं है आपके एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स में। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लिखा है नंबर ऑफ़ एम्प्लॉयज़, लेकिन इमेजिन कि यहाँ पे एम्प्लॉयज़ के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, तो ये हम थोड़ा सा डिफरेंट कलर का रख रहे हैं। तो वो चाहता है मुझे सिर्फ आपके स्टूडेंट्स की इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसको एम्प्लॉयज़ की इन्फॉर्मेशन नहीं चाहिए। तो उस केस में जब हम नॉर्मल slideshow रन करते हैं, फॉर एग्जांपल हम प्ले फॉर्म स्टार्ट करेंगे अपना slideshow, तो देखिए ये हमारा पहला स्लाइड डिस्प्ले हो रहा है। इसके बाद दूसरा स्लाइड हो रहा है जिसमें आपके स्टूडेंट्स की डिटेल है। इसके बाद तीसरा स्लाइड जिसमें आपके मेल स्टूडेंट्स की डिटेल है। देन सॉरी यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको इग्नोर कीजिए, ठीक है।
नंबर ऑफ़ फीमेल स्टूडेंट्स आपके स्कूल में कितने हैं then number of employees भी कितने हैं। लेकिन मैंने आपको पहले ही बोला, जिस ऑडियंस मेंबर के लिए आप प्रेजेंटली ये प्रेजेंटेशन रन करेंगे, वो इसमें इंटरेस्टेड नहीं है। तो उस केस में इस तरीके का होना चाहिए कि से फॉर एग्जांपल आपके पास अगर स्लाइड्स हैं one two three four sorry one two three four five six seven. Say for example आपको ये स्लाइड्स जो हैं डिफरेंट इंस्टेंट ऑफ़ टाइम्स पे डिफरेंट टाइम पीरियड्स में डिफरेंट लोगों के लिए डिस्प्ले करने हैं। से फॉर एग्जांपल ये आपके ऑडियंस वन है, ये आपका एक ऑडियंस का ग्रुप है जिस, जो सिर्फ़ इंटरेस्टेड है या जिसके लिए सिर्फ़ slide number one slide number two and slide number four and slide number last वाला यूज़फुल है। बाकी के जो स्लाइड्स हैं उसके लिए वो उसको यूज़फुल नहीं है मतलब वो उसके किसी काम का नहीं है। That means जो स्लाइड नंबर थ्री है, जो स्लाइड नंबर फाइव है एंड स्लाइड नंबर सिक्स है, वो नहीं चाहता है ये व्यू करना, ना ही आप इंटरेस्टेड है इस ऑडियंस मेंबर को ये दिखाना। इसके बरक्स दूसरे इंस्टेंट ऑफ़ टाइम पे आपको यही प्रेजेंटेशन चाहिए लेकिन एक ऑडियंस टू के लिए, वो कोई डिफरेंट फॉर्म ऑफ ऑडियंस है। से फॉर एग्जांपल अभी टीचर्स नहीं है, अभी स्टूडेंट्स हैं, या एक फॉर्म ऑफ एम्प्लॉय नहीं है। से फॉर एग्जांपल प्रिंसिपल सर जो है वो एक टाइम पे आप लोगों को बोलेगा मुझे स्टूडेंट्स की डिटेल्स दिखाओ, एज ए मतलब एज अ टीचर वो मुझे बोलेगा प्रेजेंटेशन बनाओ, लेकिन एक टाइम पे वो मुझे मांगेगा स्टूडेंट्स की डिटेल। तो उस केस में मैं उसको ये जो ग्रीन कलर की लाइंस हैं जिन पे क्रॉस नहीं है, मैं उसको ये वाले स्लाइड्स दिखाऊंगी। लेकिन किसी दूसरे दिन वो मुझे बोलेगा अब मुझे सारे स्लाइड्स दिखाने हैं। एक तरीका है मैं दो डिफरेंट प्रेजेंटेशंस बनाऊं, पहले मैं एक प्रेजेंटेशन बनाऊंगी जिसमें मैं ये सिर्फ चार स्लाइड्स इंक्लूड करूंगी और दूसरे टाइम पे मैं एक दूसरी प्रेजेंटेशन नई से बनाऊंगी जिसमें मैं और तीन नए इंक्लूड कर दूंगी। लेकिन उससे आप लोगों का बहुत ज़्यादा बेटा टाइम वेस्ट हो जाता है, उससे कन्फ्यूजन्स क्रिएट होते हैं, उससे रिपीटिशन होता है आपकी जो मेमोरी में, इसकी वजह से आपकी मेमोरी भी ज़्यादा यूटिलाइज होती है। तो इस केस में हम लोगों को एक बहुत अच्छा फीचर प्रोवाइड करते हैं जो डिजिटल प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं, और आपके केस में आपका माइक्रोसॉफ्ट वाला digital presentation software that is PowerPoint. तो ये आप लोगों को एक चीज़ अलाउ करता है जिससे आप लोग अपने slideshow को customize कर सकते हैं डिफरेंट ऑडियंस मेंबर्स के लिए। That means आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग सिलेक्ट कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे कि कितने स्लाइड्स आपको उस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन के टाइम व्यू करने हैं या डिस्प्ले करवाने हैं। अगर आप लोग एक ही स्लाइड दिखाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, अगर आप लोग दो ही स्लाइड दिखाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। अगर आप लोग रैंडम स्लाइड्स, ये ज़रूरी नहीं है ये सीक्वेंस में स्लाइड्स होने चाहिए, ये रैंडमली भी आप कोई भी रैंडम स्लाइड सेलेक्ट करके उनको डिस्प्ले करा सकते हैं या उनकी प्रेजेंटेशन दिखा सकते हैं आप लोग। तो हम वही देखेंगे हम किस तरीके से कुछ स्लाइड्स को एक्सक्लूड कर देंगे अपनी प्रेजेंटेशन को और कैसे कुछ स्लाइड्स को इंक्लूड कर देंगे अपनी प्रेजेंटेशन में। तो अभी तक जो slideshow मैं आप लोगों को दिखा रही थी, this is by default इसका जो सेटिंग है, इसमें जितने स्लाइड्स आपने बनाए होंगे वो सारे डिस्प्ले होंगे। लेकिन हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम एक हम इसको कस्टमाइज़ कर देंगे। तो कस्टमाइज़ करने के लिए बेटा आप लोगों को क्या करना है, आप लोग सबसे पहले यहाँ पे जो slideshow है, देखिए आपके पास वो मेन्यू बार आप लोगों को पता है, मेन्यू बार्स आप लोगों के पास बहुत सारे होते हैं। तो इस मेन्यू सॉरी मेन्यू बार एक होता है पर मेन्यूज़ बहुत सारे होते हैं। तो इसमें जो आप लोगों का मेन्यू बार है, इसमें आप लोगों को slideshow पे चले जाना है। वहाँ पे आप लोगों को बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, उसमें से एक कस्टम शो भी आप लोगों को दिख रहा होगा। कहीं कहीं पे कस्टमाइज़ भी दिखा के होगा, ये डिपेंड करता है आप कौन सा version of Microsoft Office use कर रहे हैं। तो इस वाले वर्जन में एक दिखा रहा है कस्टम शो, तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कस्टम slideshow, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, एक छोटा सा विंडो खुलेगा या डायलॉग बॉक्स जिसको आप बोलते हैं। यहाँ पे प्लस साइन आ रहा है, तो किसी किसी वर्जन में वहाँ पे न्यू भी लिखा होगा, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, मे बी आपके पास पुराना वर्जन हो वहाँ पे न्यू लिखा होगा तो कोई बात नहीं है। बस यहाँ पे प्लस साइन है, that means ये बोल रहा है आप लोगों को एक नया कस्टमाइज़ करके slideshow ऐड कर देना है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। सिंस हमारा जो इस वक्त प्रेजेंटेशन है वो इस वक्त उसमें टोटल सिक्स स्लाइड्स हैं, तो ये आप लोगों को वही दिखाएगा। आप अपने इस slideshow का, इस कस्टम slideshow का कोई नाम रख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं इसका नाम स्टूडेंट रख दूंगी, या फिर जो बाय डिफ़ॉल्ट ये नाम दिखा रहा है आप वो भी रख सकते हैं। तो मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपने स्कूल का नाम और अपने एम्प्लॉयज़ का नाम। से फॉर एग्जांपल ये मैं सिर्फ उसके लिए बना रही हूँ जिसको एम्प्लॉयज़ की डिटेल चाहिए, तो that means मैंने इसमें कौन सी स्लाइड ऐड कर दी, number one, number five and number six. और इस वाले slideshow में इनका नंबर बन गया वन, टू एंड थ्री, और मैं इसको ओके कर दूंगी। और ये अब मुझे दिखा रहा है यहाँ पे कस्टम शो में स्टूडेंट का एक नाम, क्योंकि यही एक मैंने बनाया है। और यहाँ पे आप स्टार्ट शो कर सकते हैं, तो मैं यहाँ स्टार्ट शो कर दूँगी। अब देखिए यहाँ पे स्टूडेंट का कोई भी स्लाइड नहीं आएगा, यहाँ पे सिर्फ वो स्लाइड्स आएंगे जो मैंने कस्टम शो में इंक्लूड किए होंगे। तो यहाँ मैंने सिर्फ तीन स्लाइड्स इंक्लूड किए थे, तो यहाँ पे सिर्फ तीन ही स्लाइड्स आ रहे हैं। तो ये आज आप लोगों का टॉपिक था, हम कैसे अपने slideshow को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आप लोग खुद भी बना सकते हैं, आप लोग चाहे तो एक स्लाइड ऐड करो, दो स्लाइड ऐड करो, लेकिन इन केस आपको सारे स्लाइड रखने हैं तो उस केस में आप लोगों को कस्टमाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो इसको दोबारा से देखिए, अगर फिर भी कुछ समझ नहीं आता है तो प्लीज़ आप मुझे कॉल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, खुदा हाफिज़।